D R D O द्वारा बनाया जा रहा new surface to surface ballistic missile Pralay, जो कि चाइना के खिलाफ यूज करने के पॉइंट ऑफ व्यू से बनाया जा रहा है, तो नेक्स्ट सिक्स मंथ के बाद हमें इसके बहुत सारे टेस्टिंग होते हुए दिख सकती है, क्योंकि डी आर डी ओ द्वारा फाइव pralay missile को बनाने के ऑर्डर दिए गए हैं, जिसे सिक्स मंथ के अंदर डिलीवर कर दिया जाएगा। pralay missile की टेक्नोलॉजी को पी ए डी यानी कि पृथ्वी एयर डिफेंस और बी एम डी यानी कि बैलिस्टिक मिसाइल डिफेंस के टेक्नोलॉजी को मिलाकर बनाई गई है, जिसके कारण pralay का थर्ड स्टेज एक एम I R V है, जो कि एंटी बैलिस्टिक मिसाइल को डिफीट करते हुए टारगेट को हिट करने में सक्षम है। एक सौ पचास टू पाँच सौ किलोमीटर की रेंज के साथ एल ए सी के लिए ये बेहद ही क्रिटिकल सिस्टम है, क्योंकि ये अपने साथ डिफरेंट टाइप ऑफ वॉरहेड को ले जाने के साथ साथ ये इस वॉरहेड को डिफरेंट डायरेक्शन में स्प्लिट भी कर सकता है, यानी कि बिखेर सकता है, जिससे कि एक साथ किसी भी बड़े एरिया को टारगेट किया जा सके।